नमस्ते दोस्तों, मेरे YouTube channel radha swada में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं दिवाली के लिए फिर से एक बहुत ही टेस्टी मिठाई की रेसिपी लेके आई हूँ। यह है हमारा बहुत ही टेस्टी instant kalakand, जिसे हम सिर्फ दो चीज़ों से बनाएंगे। और ये देखिए कितना अच्छा इसका लुक है। ये देखने में जितना टेस्टी लग रहा है उतना टेस्टी खाने में भी है। बहुत ही झटपट से बनके तैयार हो जाता है और इसका टेक्सचर देखिए बिल्कुल मार्केट के kalakand जैसा ही है। तो चलिए फ्रेंड्स देख लेते हैं इस instant kalakand को हमें कैसे बनाना है। रेसिपी अगर पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो फ्रेंड्स इस मिठाई को बनाने के लिए यहाँ पे मैंने 200 से 250 ग्राम के करीब पनीर लिए हैं और ये पनीर मैंने घर पे बनाया, बिल्कुल सॉफ्ट पनीर है, ताज़ा पनीर है। देखिए मैं इसे छोटा-छोटा इस तरह से तोड़ लूँगी। आप चाहे तो मार्केट का पनीर भी ले सकते हैं, बट मार्केट का पनीर जो होता है वो थोड़ा सा हार्ड होता है, तो आप उसे कद्दूकस करके ले सकते हैं। मैं यहाँ पे इसे देखिए मसल रही हूँ इस तरह से हाथ से ही। बहुत ज़्यादा हमें इसे चिकना करने की ज़रूरत नहीं है, बस जो छेने के बड़े टुकड़े हैं उसे हम तोड़ के इसे इस तरह से थोड़ा सा स्मूथ कर लेंगे। हाथ की मदद से ही इसे चिकना कर लेंगे इस तरह से। तो यहाँ पे लगभग दो से तीन मिनट हम इसे इसी तरह से मसलेंगे तो ये बिल्कुल स्मूथ हो जाएगा। देखिए इस तरह से। तो अब हम इसे रख लेते हैं और अब हम चलते हैं इस मिठाई को बनाने के लिए अगले प्रोसेस की तरफ। गैस पे मैंने एक नॉन स्टिक कढ़ाई रख दिया है और इसमें हमने जो अभी छेना मसल के रखा उसे यहाँ पे सारा डाल देते हैं और गैस का फ्लेम हम लो रखेंगे। लो फ्लेम पे हमें छेना को तीन से चार मिनट के लिए पकाना है ताकि इसमें जो मॉइस्चर है वो थोड़ा सा कम हो जाए। तो लगातार चलाते हुए दो तीन मिनट हम इसे पका लेते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे छेना को मैंने लगभग दो मिनट पका लिया है और इसका जो मॉइस्चर है वो थोड़ा सा कम हो गया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे एक कप condensed milk. ये मैंने होममेड condensed milk यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ, इसे मैंने घर पे ही बनाया है। इसकी रेसिपी मैंने चैनल पे अपलोड की है, आप चाहे तो देख सकते हैं। और अगर आप condensed milk यहाँ पे ना डालना चाहें तो condensed milk के जगह पे एक कप milk powder और इसमें आप चीनी ऐड कर सकते हैं अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग, तो उससे भी मिठाई का टेस्ट बिल्कुल ऐसा ही आएगा। तो अब हम condensed milk डालने के बाद इसे लो टू मीडियम फ्लेम पे तब तक पकाएंगे जब तक ये थोड़ा सा गाढ़ा ना हो जाए। लगातार चलाते हुए हम इसी तरह से इसे पकाएंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए छेने और condensed milk को पकाते हुए मुझे लगभग पाँच से छः मिनट हो गया है। मैंने लो फ्लेम पे ही इसे पकाया है और यहाँ पे देखिए इतना गाढ़ा हो गया है। इसे बहुत ज़्यादा हमें गाढ़ा नहीं करना है, एक डो जैसा नहीं बनाना है, नहीं तो ये हार्ड हो जाएगा मिठाई। तो बस इसी स्टेज पे हम गैस का फ्लेम बंद कर लेंगे और इसे हम ट्रे में सेट कर लेंगे। kalakand को जमाने के लिए मैंने यहाँ पे इस तरह का एक ट्रे लिया है। इसे हम थोड़ा सा घी से अप्लाई कर लेंगे। आप चाहे तो किसी प्लेट या थाली में भी इसे जमा सकते हैं। और kalakand के हम इस मिक्सचर को इसमें ट्रांसफ़र कर लेंगे और इसे हम फैला लेंगे और ऊपर से स्मूथ कर लेंगे स्पैचुला की मदद से। देखिए इस तरह से।
तो इस तरह से मैंने फैला लिया है और अब हम इसके ऊपर थोड़ा सा ड्राई फ्रूट से गार्निश कर लेंगे। मैंने यहाँ पे कटे हुए पिस्ता और बादाम लिए हैं, इसे इस तरह से गार्निश कर लेते हैं। इससे इसका लुक और टेस्ट भी बहुत ही अच्छा आता है। तो यहाँ पे हम इस तरह से ड्राई फ्रूट से गार्निश करने के बाद हम इसे स्पैचुला की मदद से हल्का सा प्रेस कर लेंगे ताकि ये अच्छे से नीचे तक दब जाए। इस तरह से देखिए, बहुत ही हल्के हाथ से हम इसे प्रेस करेंगे, देखिए इस तरह से। और उसके बाद हम इसे एक से डेढ़ घंटे के लिए किचन काउंटर पे ही छोड़ देंगे सेट होने के लिए, या फिर आप इसे फ्रिज में भी रख सकते हैं एक से आधे घंटे के लिए। तो मैं यहाँ पे इसे फ्रिज में रख दूँगी आधे से एक घंटे के लिए। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने एक घंटे के बाद फ्रिज से निकाल लिया है और यहाँ पे ये हमारा kalakand बहुत ही अच्छे से सेट हो गया है। तो अब हम इसे पीसेस में कट कर लेते हैं। थोड़ा सा बड़ा या छोटा आपको जैसा पसंद हो उस तरह के पीसेस आप kalakand के कट कर लें। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने kalakand के एक पीस को निकाला है और देखिए देखने में कितना ज़्यादा अच्छा लग रहा है। तो सारे पीसेस को हम ट्रे में निकाल के रख लेते हैं। तो फ्रेंड्स, दिवाली के लिए बहुत ही स्पेशल इंस्टेंट kalakand तैयार है। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें, बहुत ही टेस्टी बना है और देखिए इसका टेक्सचर बिल्कुल मार्केट की मिठाई जैसा है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये kalakand की रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, वीडियो को लाइक करें। चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, साथ ही बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि आपको मेरे फ्यूचर अपलोड वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए थैंक यू, बाय।